कांटून क्यारेक्टर मोटू पतलू और छोटा भीम के बच्चे दिवाने हैं अब जल्द ही छोटा भीम की मूवी छोटा भीम कुम्फु धम्मा का सिनेमा घरों में रिलीज होने वाली है मेरी पहचान है और मैं भीम की आवाज हूँ तो एक अलगी connection होता है voice artist और character के वीच में तो मैं जीती हूँ भीम को तो it's really special मैं एक लड़की हूँ और भीम है हमारा powerful एकदम प्यारा सा बच्चा तो उसकी voice करने के लिए difficulties तो आती है लेकिन एक voice artist होने के नाते करना तो होता ही है और आज ये सुनके बहुत अच्छा लगता है कि जब कोई भीम को सुनता है तो वो बोलते है कि अरे असा लगता ही नहीं कि वो एक लड़की बोल रहा है तो बहुत अच्छा लगता है हमने पहली बर जब भीम टेलिविजन पे था 2008 में हमें मालूम था कि ये शो हेट होगा ये नहीं बता था कि भीम आज इंडिया वाइड हाउजोल नेम बन जाएगा और भीम के साथ इतने सारे सक्सेस हो हर चीज में भीम पहला इंडियन करेक्टर था जो फर्स इंडियन करे इसाल नच डचाइड का इंडिया निट्श ओरिजिनल Шो भी मन गया अभी इंडिया一個 पहला 3D स्चीजे और छुपिक फिलिम फिर दलेट जी के साथ फर्स अनिमिते सँग वीम narrative च॥टेली..? तो ऐसा कही जादा फर्स होए है भीम के साथ, तो हमारे लिए, as creators of छोटा भीम, हमारे लिए गर्व की बात है कि हमारा इंडियन कारेक्टर और यह वरी सिंपल कारेक्टर, इतना अच्छा कर रहा है और बच्छों का दिल जीत लिया, पेरेंट्स का दिल जीत लिया, and so एक responsibility भ रखना होता है, so एकदम प्राउड फिल करता है, यह हमारी आज जो बंदी के कुफु दमा के भीम की फोर्थ मूवी है, 2016 वाली थर्ड मूवी थी, उसके पहले दो फिल्म है थे, चोटा भीम, Curse of Damyan और थ्रोन अब बाली, so हमारे न एडवेंचर ता तीसरी मूवी, तो जै इंचन ते नवस्त है, हम लोग की यह मूवी चलेगी या नहीं चली, सेम दिंग है, यही फिलिंग है आज यह मूवी के रिलीज के पहले हूँ अज़ यह पहले हैं